हेलो बच्चों, welcome back my YouTube channel. बच्चों, जो आज आपकी नाइन्थ क्लास की बुक है Kritika भाग एक, उसका जो पाठ चार है maati wali, तो आज हम उसके प्रश्न उत्तर करेंगे। जो maati wali पाठ है वो विद्यासागर नौटियाल द्वारा रचित है, जिनका जन्म 1933 में हुआ था। कब हुआ था? 1933 में विद्यासागर नौटियाल जी का जन्म। तो उन्होंने लिखी थी यह, और आज हम इसके जो प्रश्न उत्तर हैं उन्हें करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो का आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। किसके? maati wali के। तो पहला प्रश्न है, शहरवासी सिर्फ maati wali को नहीं उसके कंटर को भी अच्छी तरह पहचानते हैं। आपकी समझ से वे कौन से कारण रहे होंगे जिनके रहते maati wali को सब पहचानते थे? तो इसका उत्तर है, उत्तर, लोग maati wali को निम्नलिखित कारणों से पहचानते थे। पहला, maati wali के बिना किसी का काम चलता ही ना था। रोज सुबह शाम चूल्हा चौका मिट्टी से लीपा जाता था। यदि maati wali मिट्टी ना दे तो यह काम नहीं हो सकता था। अगला पॉइंट है, इसके अलावा गोबर पुताई आदि में भी उसकी मिट्टी पड़ती थी। गोबर पुताई आदि का से तात्पर्य बच्चों, जो गोबर होता है, गोबर में थोड़ी सी मिट्टी मिलाई जाती है और फिर गोबर और मिट्टी को मिक्स करके जो है वो घर को लीपा जाता है। जैसे हम लोग पोछा लगाते हैं इसी तरीके से घर को वो लीपा जाता है और उसको साफ करा जाता है घर को। उसके बाद है तीसरा पॉइंट, सारे शहर में दूसरी maati wali ना थी, इसलिए लोग उसे अच्छी तरह पहचानते थे। दूसरा प्रश्न है इसका, maati wali के पास अपने अच्छे या बुरे भाग्य के बारे में ज़्यादा सोचने का समय क्यों नहीं था? तो इसका उत्तर है, maati wali शहर से दूर रहती थी, एक घंटे का समय पहुंचने में लगता था। इसी बीच माटा खान जाना, यानी कि जहां पर मिट्टी खोदी जाती थी उस जगह, फिर मिट्टी खोदना, कनस्तर में भरकर घर घर पहुंचाना, यह उसका रोज का काम था। उसके पास कोई ज़मीन जायदाद ना थी और मिट्टी बेचकर ही जीवन यापन करना उसकी नियति था। इसी सच को बूढ़ी maati wali स्वीकार करती थी, इसलिए अपने भाग्य के बारे में सोचने का उसे समय ही नहीं था। प्रश्न तीन देखेंगे बच्चों। प्रश्न तीन है, भूख मीठी की भोजन मीठा से क्या अभिप्राय है? तो इसका उत्तर है, यह एक कहावत है कि भूख हो तो भोजन स्वादिष्ट लगता है, अतः भोजन में नहीं भूख में, अतः स्वाद भोजन में नहीं, भूख में है। भूख ना तो स्वादिष्ट भोजन भी बेस्वाद लगता है। मतलब अगर भूख ना हो, यदि हमें भूख नहीं है तो कितना भी स्वादिष्ट भोजन हो वो हमें बेस्वाद ही लगता है बच्चों। जैसे कि अगर मान लो हमने कुछ भी, मान लो रोटी सब्जी ही घर में खा ली हो और उसके बाद कोई बढ़िया सी कोई भी कुछ भी डिश बाहर से कोई लेके आए घर में तो और कहे खाने को कहे तो हमारा जो मन है वो नहीं करेगा, क्योंकि हमारा पेट पहले से ही भरा हुआ है। और यदि हम बहुत ज़्यादा भूखे हैं तो रोटी और अचार भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। यहाँ पर इस कहावत का यह अभिप्राय है कि भूख मीठी के भोजन मीठा। उसके बाद है अगला प्रश्न चार, पुरखों की गाड़ी कमाई से हासिल की गई चीज़ों को हराम के भाव बेचने को मेरा दिल गवाही नहीं देता। मालकिन के इस कथन के आलोक में विरासत के बारे में अपने विचार व्यक्त कीजिए। तो इसका उत्तर है, इसका उत्तर है पीढ़ियों से चली आई धरोहर ही विरासत है। उसका महत्व उसकी कीमत से नहीं आंका जाता, इस बात से आंका जाता है कि उसे हासिल करने में, बनाने में पुरखों को कितनी मेहनत करनी पड़ी होगी। आम लोग धरोहर का महत्व नहीं समझते। पुरानी विरासत को औने पौने भाव में बेचकर नए चलन की चीज़ें खरीद लेते हैं। यह ठीक नहीं। हमें विरासत की रक्षा करनी चाहिए, वह हमारे पूर्वजों की धरोहर है। उसके बाद प्रश्न पाँच, maati wali का रोटियों का इस तरह हिसाब लगाना उसकी किस मजबूरी को प्रकट करता है? तो इसका उत्तर है, रोटियों का हिसाब लगाना उसकी गरीबी को प्रकट करता है। वह ऐसी मजदूरी करती है कि उसका निर्वाह तक कठिनाई से हो पाता है। कुछ मिट्टी खरीदने वाली महिलाएँ उसे कभी-कभी एक दो रोटियाँ दे देती हैं, जिससे वह कुछ रोटियाँ छिपाकर अपने बूढ़े पति के लिए ले जाती है और हिसाब लगाती है कि वह कितनी खा पाएगा। प्रश्न सात है, आज मिट्टी वाली बुड्ढे को कोरी रोटियाँ नहीं देगी। इस कथन के आधार पर maati wali के हृदय के भावों को अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका उत्तर है बच्चों, ये है इसका उत्तर। maati wali, एक सेकंड इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, अब देखते हैं। maati wali एक दो रोटियाँ छिपाकर बूढ़े के लिए ले जाती है। ये इस ये उत्तर है छठे प्रश्न का। ले ले आती है, साथ में सब्जी नहीं होती, फिर भी वह सूखी रोटियाँ स्वाद से खा जाता है। maati wali के मन में इससे दर्द होता है कि वह विवश है। वह योजना बना रही है कि आज कोरी रोटियाँ नहीं देगी, प्याज की सब्जी भी उसे रोटी के साथ खिलाएगी। किसे? अपने पति को। तो उसके बाद प्रश्न सात है बच्चों, गरीब आदमी का शमशान नहीं उजड़ना चाहिए। इस कथन का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है, इस कथन में गहरा व्यंग है।
विस्थापन या घर उजड़ने की पीड़ा। विस्थापन मतलब एक जगह से दूसरे स्थान पर जाना। घर उजड़ने की पीड़ा किसी भी व्यक्ति के लिए प्राण नाश रह, रहने के समान होती है। तब उसके लिए घर व शमशान में कोई अंतर नहीं रह जाता। इसी मानसिक अवस्था से maati wali गुजर रही है। वह सोचती है कि विकास की अंध दौड़ में इंसान तो इंसान, मुर्दों को भी जगह नसीब नहीं हो रही। इसलिए वह आते जाते लोगों से बस एक ही बात कह रही है कि गरीब आदमी का शमशान नहीं उजड़ना चाहिए। प्रश्न आठ, विस्थापन की समस्या एक जो है उस पर एक आपको अनुच्छेद लिखना है। तो इसका जो उत्तर है वो इस प्रकार है। देश की प्रगति के लिए बिजली, पानी, नहरें आदि जरूरी हैं, इसलिए बड़ी-बड़ी नदियों में बड़े-बड़े बांध बांधे जाते हैं जिनसे बिजली बनती है और दूर-दूर तक सिंचाई होती है। देश की इस सुविधा के लालच में हम उन लोगों को भूल जाते हैं जिन्हें बांधों के कारण अपने घरों से बेघर होना पड़ता है। टिहरी और नर्मदा बांध इसके उदाहरण हैं। टिहरी के नदी में डूबने तक कुछ लोगों ने अपना घर नहीं छोड़ा। जो विस्थापित हुए उन्हें सुविधाएं नहीं दी गई। नर्मदा आंदोलन तो सबसे पुराना है। यहाँ लाखों लोग विस्थापित हुए। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी उनको नहीं बसाया जा सका। मेधा पाटेकर जो हैं वर्षों से उनके लिए आंदोलन कर रही हैं। अब आमिर खान ने भी उनका समर्थन किया है। जो मेधा पाटेकर हैं बच्चों, इन्होंने नर्मदा आंदोलन में भी काफ़ी पार्टिसिपेट किया है और जो ये पर्यावरण बचाओ जो आंदोलन है उसमें उन्होंने काफ़ी काम किया है मेधा पाटेकर जी ने। तो बच्चों ये थे आपके maati wali पाठ के प्रश्न उत्तर। और यदि आपको ये प्रश्न उत्तर अच्छे लगे हों या समझ में आए हों तो वीडियो को भी लाइक अवश्य कर दें।